नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। झारखंड में जो स्थिति बनी हुई है उसको ध्यान में रखकर राज्यपाल से लगातार सिफारिश की जा रही है कि हेमंत सोरेन की विधायकी पर कोई बड़ा फैसला दे। ये जेएमएम विधायक, कांग्रेस विधायक लगातार गुजारिश करते नजर आ रहे हैं, लेकिन वहीं बीजेपी विधायक चाहते हैं कि फैसला इनके खिलाफ आए। लेकिन इस बीच राज्यपाल से हटके अब ये मामला supreme court जाता नजर आ रहा है। supreme court तक अगर ये मामला जाता है तो क्या यहाँ पर मामले की जो तारीखें वो टलती नजर आएंगी? क्योंकि supreme court में आप सभी को याद हो तो महाराष्ट्र का शिवसेना का मामला भी चल रहा है और इस बीच ये मामला कहां तक पहुंचेगा और किस नतीजे पर आएगा, ये सबसे बड़ा सवाल है। आपको हमारी बातें थोड़ा राजनीतिक समीकरण के अनुसार समझ से परे होंगे, लेकिन आर्टिकल के जरिए ये साफ करते हैं कि जानकारी क्या सामने आई है। सबसे बड़ी जानकारी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हेमंत सोरेन रमेश बैस से मुलाकात करे थे, जो कि राज्यपाल हैं, और चुनाव आयोग का वो जो पत्र था वो मांगा गया था। अब यहाँ पर जो एक बड़ी खबर सामने आई है कि न्याय के लिए supreme court का रुख कर सकते हैं सीएम हेमंत, ये बात कही गई और यह भी हाल ही है, यहाँ आर्टिकल है और चर्चा है कि cm hemant soren अब न्याय के लिए supreme court का रुख कर सकते हैं। मामला सीएम रहते हुए अपने ख-, नाम पर खनन पट्टा आवंटित करने के मामले में हेमंत सोरेन को कथित तौर पर अयोग्य करार देने की सिफारिश चुनाव संबंधी चुनाव आयोग के पत्र को राज्यपाल द्वारा सार्वजनिक नहीं करने का, अ, कहीं ना कहीं ये बात कही गई। इसके खिलाफ supreme court की चौखट पर भी पहुंचने से पहले सीएम सोरेन दिल्ली में बड़े वकीलों के संपर्क में हैं, जिसमें कपिल सिब्बल के भी नाम हैं। supreme court के वरिष्ठ वकीलों से सलाह मशविरा कर रही हैं। इन वकीलों में कपिल सिब्बल, पी चिदम्बरम सहित अन्य का नाम लिया जा रहा है। वाजिब कानूनी परामर्श के बाद वे जल्द ही supreme court में याचिका दाखिल कर सकेंगे। अब यहां पर सीएम के दिल्ली दौरे को लेकर कई सारी अटकलें लगाई गई। 25 अगस्त से राजभवन में टिकी हैं निगाहें, लेकिन इस मामले पर कोई जल्दी फैसला नहीं आया। निर्वाचन आयोग के मंतव्य को लेकर कई तरह के कयास लगाए जा रहे थे, मगर 15 सितंबर को भी कुछ स्पष्ट नहीं हुआ। इसी के साथ साथ राज्यपाल से मिलने के बाद शाम कर-, शाम करीब 6 बजे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन दिल्ली के लिए रवाना हो गए थे। राज्यपाल से यूपीए शिष्टमंडल को भी आश्वासन भी, भी पूरा नहीं है, कहीं ना कहीं चुनाव आयोग से भी मामले में, अ, कहीं ना कहीं मांगा गया है जवाब। ये लगातार बातें सामने आ रही हैं इस पूरे मामले पर, पूरे प्रकरण पर, लेकिन बारीकी से आपको जानकारी दी जिससे सत्यता बनी रहे और आपके सामने सारी हकीकत है कि कैसे राज्यपाल के फैसले से नाखुश नजर आ रहे हैं और राजभवन से अभी तक इस मामले पर कोई फैसला नहीं आया। तो क्या न्याय के लिए अब supreme court का दरवाजा खटखटाना चाहिए हेमंत सोरेन को या नहीं? आपकी क्या राय है इस मामले पर? क्या आपको लग रहा है कि बीजेपी का कहीं ना कहीं साजिश इन सब के पीछे? तो अपनी राय खोलकर कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम बड़ी खबरों के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद।